हेलो स्टूडेंट, नेक्स्ट अपना अगला है इसमें Ajmer depot isochronic chart of R S R T C buses accessibility S twenty September two thousand ten से related है ये। इसके अंदर जो आपको दिखाई दे रहा है ये isocronic चार्ट है। इसमें जो जितनी भी बसेस की संख्या है ये आपको दिखाई दे रही है। इसके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रहा है इन मिनट्स के अंदर Ajmer to Kekri, then Ajmer to Masuda, Ajmer to Beawar, Ajmer to Sarwar, Ajmer to Kishangarh, Ajmer to Nasirabad, Ajmer to Pushkar. तो ये आपको इसके अंदर दिखाई दे रही है। तो इसमें यही चीज़ दिखाई देंगी कि isocronic चार्ट किस प्रकार से बनाया जाता है, ये आप इसमें देख सकते हैं। नेक्स्ट जो अगला हमारा है इसमें ये आपको इसमें तहसील दिखा रखी है, टोटल पॉपुलेशन दिखा रखी है। टोटल पॉपुलेशन अगर हमें कुल जनसंख्या किसी मानचित्र के द्वारा अगर दिखानी है तो ये सभी अजमेर की, अजमेर डिस्ट्रिक्ट के तहसीलें हैं, ठीक है। तो इसमें हमें जो पॉपुलेशन के लिए जो मानचित्र बनाया जाता है वो है आपका Dot method, जिसका नाम है बिंदु विधि। बिंदु विधि कुछ इस प्रकार से बनाया जाता है कि जो भी आपकी टोटल पॉपुलेशन है उसमें जो भी आप एक बिंदु बराबर जितने पर्सन मानते हैं, जैसे कि हज़ार पर्सन, एक हज़ार पर्सन, तो उस अकॉर्डिंग हम बिंदु विधि बनाते हैं। तो ये कुछ इस प्रकार से इसका मानचित्र तैयार होता है, जो कि है Dot method. ये आपका अजमेर डिस्ट्रिक्ट का है मानचित्र, जिसमें सभी तहसीलों की टोटल पॉपुलेशन दिखा रखी है। नेक्स्ट अगला आपने इसमें देखेंगे हम इसमें ये है Dot n circle मेथड, जो कि हमारे रूरल और अर्बन पॉपुलेशन को दिखाता है, जिसको हम कह सकते हैं ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या। ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या को दिखाने के लिए इसमें जितने भी आपको बिंदु दिखाई दे रहे हैं, इन बिंदु के माध्यम से अजमेर डिस्ट्रिक्ट की तहसीलों की ग्रामीण जनसंख्या को शो किया गया है और जो आपको सर्कल दिखाई दे रहे हैं, वृत्त दिखाई दे रहे हैं, इनके माध्यम से आपको अजमेर डिस्ट्रिक्ट की सभी तहसीलों की अर्बन पॉपुलेशन, नगरीय जनसंख्या को शो किया गया है। इस मेथड को हम stil gen baur's method भी कह सकते हैं। तो आप इसे ध्यान से देखें, ये है आपका Dot n circle मेथड, जिसके द्वारा हम रूरल एंड अर्बन पॉपुलेशन को दिखाते हैं। नेक्स्ट अगला जो हमारा मानचित्र है, इसके अंदर हम बात करें, इसमें ये अर्बन और रूरल पॉपुलेशन दे रखे हैं, उसके डेटा दे रखे हैं। इसका नाम है आपका still D stil de Geer's method, sten de Geer's method. Sten de Geer's method कुछ Dot n circle मेथड से थोड़ा सा डिफरेंस है। इसमें बस सर्कल की जगह हमें स्फीयर्स बनाने होते हैं, मतलब गोले बनाने होते हैं। वहाँ पर आपको वृत्त बनाने होते हैं और यहाँ पर आपको स्फीयर्स बनाने होते हैं। और इसमें भी सेम चीज़ है, रूरल और अर्बन पॉपुलेशन को दिखा रखा है, बट इस मेथड का नाम है स्टैंडी गियर्स मेथड और वाला मेथड Dot n circle है, जिसका नाम है आपका, इसमें आपको दिखाई दे रहा है इसके अंदर stil gen baur's method. तो आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है stil gen baur's method और Dot n circle इसका दूसरा नाम है। और इसके अलावा यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है स्टैंडी गियर्स मेथड, जिसको हम कह सकते हैं Dot n sphere method.
नेक्स्ट अगला जो हमारा मैप है इसको हम लेते हैं, जिसमें आपकी ये जो कुछ पॉपुलेशन एरिया एंड डेंसिटी दिखा रखी है, इसका नाम है Choropleth. Choropleth मैप के अंदर हम डेंसिटी दिखाते हैं, मतलब पॉपुलेशन डेंसिटी, जनसंख्या घनत्व को दिखाने के लिए हम इस मानचित्र का उपयोग करते हैं, जिसमें कि जितना ज़्यादा घनत्व किसी डिस्ट्रिक्ट का या किसी जगह का होता है उसको उतना ही ज़्यादा डार्क शेड से शो किया जाता है। जैसे कि आप इसमें देखेंगे कि इस जगह का जो जनसंख्या घनत्व है वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है, उसके बाद में इस जगह का घनत्व ज़्यादा है, उसके बाद में इस जगह का घनत्व ज़्यादा है और उसके बाद में बाकी जगहों का घनत्व ज़्यादा है। तो आप इसे आप ध्यान से देखेंगे तो जिस जगह का घनत्व, जिस तहसील का घनत्व सबसे ज़्यादा है उसे उतना ज़्यादा डार्क शेड दिया गया और उसके बाद में जैसे जैसे घनत्व जिस जगह का कम होता जाता है उसकी शेडिंग क्या होती जाती है, लाइट होती जाती है। तो इसे हम कहते हैं Choropleth मेथड, जिसको हम हिंदी में कहते हैं वर्णमात्री विधि। वर्णमात्री विधि जिसके द्वारा आपकी पॉपुलेशन डेंसिटी, जनसंख्या घनत्व दिखाई जाती है। इसके बाद जो हमारा अगला मैप है इसके ऊपर हम अगले पे चलते हैं। ये है आपका chorochromatic map, relief map of Ajmer का है ये, अजमेर का chorochomatic मैप है, आप इसे अच्छे से देख सकते हैं। ये आपका chorochomatic मैप है। नेक्स्ट है हमारा isopleth, इस प्रकार से बनता है, जिसका नाम है हमारा सम्मान रेखा विधि, isopleth मैप, जिसके अंदर आपको वर्षा दिखाई गई है, ये वर्षा का दिखाया गया है। जिस प्रकार से आप इसमें देखेंगे एक ही शेड दे रखा है ब्लू रंग, और ब्लू कलर को लाइट से डार्क की तरफ इसमें शेड दिया हुआ है। जहाँ पर जितना डार्क शेड है वहाँ वर्षा का जो आ, मापना है सेंटीमीटर में वो उतना ही ज़्यादा हाई है, और जैसे जैसे शेड लाइट होता जाता है वैसे ही वर्षा की मात्रा क्या होती जाती है, कम होती जाती है। तो इसमें आप देख सकते हैं एक सिंगल कलर दिखा रखा है ब्लू, लेकिन ब्लू के डार्क से लाइट शेड दिखा रखे हैं। तो ये मैप है isopleth, इसका नाम है सम्मान रेखा विधि। नेक्स्ट है हमारा इसमें rainfall number of days histogram, ये आप इसमें देख सकते हैं, ये histogram है आपके। उसके बाद में जो अगला हमारा है इसमें हम देखेंगे, इसमें नेक्स्ट है tehsil wise population in Ajmer value area cartogram, ये है value area Cartogram, इस प्रकार से बनता है कुछ। नेक्स्ट जो हमारा अगला है वो इसमें आप देख सकते हैं climograph ऑफ अजमेर, ये अजमेर का climograph है जिसमें आपको अच्छे से ग्राफ पेपर के ऊपर ये जो डायग्राम है वो बना के दिखा रखा है, climograph ऑफ अजमेर। नेक्स्ट है climograph और अजमेर में आप देखेंगे इसमें टेम्परेचर और रिलेटिव ह्यूमिडिटी को दिखाया गया है।
उसके बाद में नेक्स्ट हम आगे इसमें देखेंगे, अगला जो मैप है आपका वो है climatograph. Climatograph इसका ये इसमें डेटा दे रखा है, आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। ये इसका सॉल्यूशन है, इस प्रकार से climatograph का सॉल्यूशन है जिसमें मीन टेम्परेचर और मीन रेनफॉल दे रखी है और इसे आगे कैसे सॉल्यूशन कर रखा है ये इसमें अच्छे से दे रखा है। इसके बाद में हम इस प्रकार से climatograph बनाते हैं कुछ, जिसमें रेनफॉल को ब्लू कलर से दिखा रखा है और टेम्परेचर को एक लाइन कर लाइन से दिखा रखा है। तो इस प्रकार से climatograph बनाया जाता है। नेक्स्ट जो हमारा है इसमें तहसील वाइज मेल फीमेल की जो आ, है उसे पॉपुलेशन को हम एक पिरामिड डायग्राम के द्वारा दिखा रहे हैं। इसमें simple pyramid diagram है ये वाला, कुछ इस प्रकार से simple pyramid diagram बनता है आपका, जिसमें हम मेल फीमेल पॉपुलेशन को शो करते हैं। नेक्स्ट अपना है इसके अंदर मिक्स्ड पिरामिड डायग्राम, जिसमें हम अर्बन और रूरल पॉपुलेशन को दिखा रहे हैं। अर्बन और रूरल पॉपुलेशन मतलब ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या अजमेर की, जो मिक्स्ड पिरामिड डायग्राम के द्वारा दिखाई गई है। इसके बाद हम इसमें आगे देखते हैं, इसमें मेल और फीमेल पर्सन्स को इसमें superimposed pyramid diagram के द्वारा दिखाया गया है। आप इसमें देख सकते हैं superimposed pyramid diagram कुछ इस प्रकार से बनेगा आपका, जिसमें मेल फीमेल दिखाए गए हैं। उसके बाद में हम इसमें आगे कुछ कन्वेंशनल साइंस देखते हैं, जिनको हम कह सकते हैं रूढ़ चिन्ह। ये इस प्रकार से कुछ रूढ़ चिन्ह है अलग अलग जगहों के, जैसे मेटल रोड का चिन्ह अलग होता है, पैक ट्रैक का अलग होता है, कैनल का अलग है, टाइडल रिवर, इस प्रकार से कई प्रकार की जो आपके जो आपकी अलग अलग जो जगह होती हैं उनके अलग अलग प्रकार के क्या होते हैं, सिंबल्स होते हैं। तो इस प्रकार से कुछ कन्वेंशनल साइंस है ये, या आपको वेदर सिंबल्स इसमें दिखाए गए हैं। जिस प्रकार से रूट चिन्ह होते हैं उस प्रकार से कुछ मौसम के भी सिंबल्स होते हैं। ये अलग अलग मौसम सिंबल है, जैसे प्योर एयर है, हैज़ है, मिस्ट है, फॉग है, शेडो फॉग है, ड्रिजल है, रेन है, स्नो है, स्लीट है। इस प्रकार से कई प्रकार के आपके इसमें वेदर सिंबल दिखाए गए हैं। नेक्स्ट अगल आगे फिर से आपको इसमें वेदर सिंबल्स हैं, कुछ कुछ प्रकार के वेदर सिंबल्स आपको दिख रहे हैं। नेक्स्ट आप इसके अंदर देखेंगे मिल्टन टोन टन दिखा देखा है, जिसके अंदर हम इस प्रकार से हम नेक्स्ट इसमें डायग्राम बनाएंगे जो है हमारा ब्लॉक पाइल डायग्राम। कुछ इस प्रकार से हमारा ब्लॉक पाइल डायग्राम बनता है। इसमें आपको एक एक ब्लॉक के अंदर जो एक ब्लॉक किसके टेन टर्न्स को दिखा रहा है उस प्रकार से हमारा ये ब्लॉक पाइल डायग्राम बनता है। नेक्स्ट हमारा है मार्क्स नंबर ऑफ स्टूडेंट, इसमें आप दिखाएंगे determining modal value by graphical method, जिसमें आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ये ग्राफिकल मेथड के द्वारा आपका डिटरमिनिंग मॉडल वैल्यू शो हो रही है इस प्रकार से। उसके अलावा हम नेक्स्ट आगे जो हमारा अगला है वो है लेस देन ओजाइव, कुछ इस प्रकार से बनता है आपका लेस देन ओजाइव जो है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट है वो है आगे मोर देन ओजाइव, जो कुछ इस प्रकार से बनता है आपका मोर देन ogive curve, ठीक है। इसके अलावा दोनों अगर हम मिला दें लेस और मोर देन ओजाइव तो कुछ इस प्रकार से बनता है less and more than ogive curve.
नेक्स्ट अगला हम इसमें देखें determining median by more than ogive. इसके अंदर मीडियन दिखाई दिया है, मोर देन ओजाइव के द्वारा मीडियन को शो किया गया है, इट मीन्स मध्यिका को शो किया गया है। इसमें लेस देन ओजाइव के द्वारा मध्यिका को शो किया गया है, determining median by less than ogive. इसके अलावा next determining median by less और मोर देन ओजाइव के द्वारा मध्यिका को शो किया गया है इसके अंदर, इसे आप अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट उसके बाद में अगला जो हमारा है नेक्स्ट ये है district Ajmer simple wind rose diagram. आप इस प्रकार से देख सकते हैं जो हमारा पवन आरेख होता है, साधारण पवन आरेख, वो कुछ इस प्रकार से बनता है। अजमेर डिस्ट्रिक्ट का इसमें सिंपल विंड रोज डायग्राम दे रखा है। इसके अलावा नेक्स्ट जो हमारे अगले डेटा है ये आप इसमें देख सकते हैं, ये नेक्स्ट जो डेटा है ये है आपके डिस्ट्रिक्ट अजमेर के कंपाउंड विंड रोज डायग्राम के। कंपाउंड जिस प्रकार से हमने साधारण पवन आरेख देखा है उसी प्रकार से ये मिश्रित पवन आरेख है। तो मिश्रित पवन आरेख कुछ इस प्रकार से बनाया जाता है आपका। उसके बाद में हमारा Indian and adjacent countries series आगे जो हम इसमें देख सकते हैं टोपोग्राफिकल शीट है, इंडिया और आसपास के देशों की कुछ toposheet है। नेक्स्ट इसके अंदर हम scheme of Indian topo sheet कुछ इस प्रकार से बनती है, जिसमें मिलियन शीट बनती है, डिग्री शीट बनती है, हाफ डिग्री शीट बनती है, क्वार्टर डिग्री शीट बनती है। कुछ इस प्रकार से आपकी scheme of Indian topo sheets बनती है। उसके बाद में हम जो नेक्स्ट इसके अंदर देखेंगे ये कुछ इस प्रकार से आप इसमें ये डेटा को देख सकते हैं। Language period periodicity wise circulation of newspapers in Ajmer, ये आप इसमें देख सकते हैं triangular diagram, ये triangular diagram है, आप इसमें देखेंगे ये लास्ट हमारा है triangular diagram, कुछ इस प्रकार से बनता है। इन सभी डायग्राम को मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छे से समझा पाऊंगी आपको। एक नज़र में मैंने ये सभी डायग्राम और लास्ट वीडियो में अपने प्रोजेक्शंस दिखाए हैं। आप इन्हीं सभी डायग्राम्स को ध्यान से देखें और अपने अच्छे से अच्छे ने बनाने की कोशिश करें। जल्द ही अपना अगले वीडियो के साथ हम मिलते हैं। Thank you so much and good luck to all.